नमस्कार मैं डॉक्टर संजे शर्मा सभी सिख्षक सातियों का आज के इस कारेकरम में स्वागत करता हूँ सातियों आज हम छोटी कक्षाओं में परियावरन अध्यन विशे के संदर्व में सिख्षन अधिगम का जो मेत्पुन उपागम है जिसमें हम लोग आज सहयोगी सिख्षन अधिगम के बारे में बातचीत करने जा रहे हैं इस बातचीत को आगे बढ़ाने से पूर एक बार पुरह मैं यह बताने का प्रियास करूँगा कि हम यह जाने और समझें कि सीखना किसे कहते हैं सीखने को कौन-कौन से इसे कारक है जिनसे सीखना प्रभावित होता है साथी साथ सहयोगी सिक्षन अधिगम प्रक्रिया किसे कहते हैं क्या इस प्रक्रिया की अउधारना है और इसका क्या उप्योग होता है और इसमें हम सिक्सक साथयोगी क्या भूमिका बनती है इसके बारे हम चर्चा करेंगे तो आएए सबसे पहले हम इस बात को समझने का प्रयास करते हैं, कि सीखना कैसे करते हैं जैसा कि आप सब लुग जानते हैं, कि सीखना एक ऐसी प्रक्रिया है, जिसमें वित्ति के वेवार में कुछ खास तरह का या पेक्षिद बदलाव किया जाता है जब ये बदलाव वित्ति के वेवार में हो जाता है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये वित्ति सीखने की प्रक्रिया में है ये बदला विस्ताई होना चाहिए तता इन बदलाओं के माध्यम से व्यत्ति अपनी जीवन में कुछ जो निद्रिष्ट लक्षे उसने तहे कियें उनको प्राप्त करता है सीखना प्राए एक समय एवं संदर्पसापिक्ष प्रक्रिया होती है इस तरह का सीखना एक प्रकार से सुविचारित, योजनाबद एवं संग्यानात्मिक प्रक्रिया है जिसमें बच्य की भूमी का या सीखने वाले की भूमी का एक सक्रिय, संचेतन था उत्परे रक्की होती है हम सीखते कैसे हैं? ये भी समझना और जानना मैत्वपूर्ण है सीखना अप राए, बच्ये अक्सर नकल करके सीखते हैं उसको अनुकरण करके सीखते हैं, अपने सीखेवे को दोहराते हैं, अभ्यास करते हैं, उन अभ्यासों में जो गलतियां होती हैं, उन गलतियों से सीखते हैं, अवलोकन करके सीखते हैं और अवलोकन करके सीखने में नए प्रकार के वेवार का रगातारू निर्मान कर रहे हो बच्ची की अपनी समझ और उसकी परिपक्वता भी सीखने में एक बड़ी भूमिका निभारही होती है। बच्ची की जिग्यासा सीखने को लेकर उसकी ततपरता प्राय सीखने में मदद करती है। साथ ही साथ हम यह भी जानते हैं और मानते हैं, कि सीखने के लिए खास तरह का माहुल होता है, कि परिवेश होता है। और इस परिवेश का निर्मान करना अक्सर हम सिख-खसातियों की बड़ी जिमादारी बन जाता है। क्यों कि सीखने का ये माहोल या ये परिवेश ही बच्चों को सीखने के लिए तयार कर रहा होता है उनकी तत्परता को बढ़ा रहा होता है इन सब के साथ सीखने के लिए बच्चे की अपनी आंत्रिक प्रेणा या उसकी बहाय प्रेणा भी महत्रपुन गुमी का निभा रही होती है सीखने में यदि रोचता है बच्चा अगर आनंद पूरवक उस कक्षा में है और उस विशे में भागिदारी कर रहा है तो निश्शित रूप से ये भी उसके सीखने को बढ़ा रहा होता है अर्था बच्चे की अपनी समझ, उसकी परीपक्वता, उसकी ततपरता, विद्याले या कक्षा का माहूल, उसकी आसपास का माहूल, सीखने के लिए उसकी आपनी आंत्रिक या भाय प्रेणा और उसकी विशे के परति रोचकता, यह सब मिलकर प्राय सीखने को बढ़ा रही ह होती है या उसको संदर्वित कर रही होती है यह जान लेने के बाद कि सीखना क्या होता है सीखना कैसे आगे बढ़ता है और सीखने के महत्वण कौन-कौन से कारक है इन सबको समझ लेने के बाद छोटी कक्षाओं के लिए खास तोर पर परियावन अध्यान के विशे के संदर्व में सैयोगी अधिगम के द्वारा सीखने सिखने की परक्रियाओं को एक महत्वण परक्रिया की रूप में जाना गया है सैयोगी अधिगम से हमारा तात्परिया कॉपरेटिव लर्निंग से हैं या सैयोगातमक शिक्षन अधिगम से हैं इन सबको इस विदिक के बारे में चर्चा करने से पूर हमें कुछ बाते जानना जरूरी होता है एक सिक्षक के नाते हम ये माने और जाने कि जो बच्चा हमारी कक्षाओं में आता है उसका अपना एक सम्रद परिवेश होता है और वो सम्रद परिवेश बच्चे के ग्यान के भंडार को लगाता है रच रहा होता है उसको घड़ रहा होता है बच्चा कोरिसलेट नहीं होता है बच्चा पहले से भी कहीं सारी चीजों को जान रहा होता है समझ रहा होता है उसके पास एक परियापत अनुभव होता है एक सिक्षक होने के नाते हम ये मानना चाहिए कि ग्यान का निर्मान और उसका परिमार्जन सामयुकता में होता है समू में गतिविधिया करके, समू में बातचीत करके बच्चे लगातार अपने ग्यान को बढ़ा रहे होते हैं सभी बच्चे सुभाव से जिग्यासू होते हैं कुछ ना कुछ जानना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं, एक सिक्षक को ये मानना चाहिए कि सभी बच्चों में सीखने का सामरते होता है, सभी बच्चे कुछ ना कुछ अकसर सीख रहे होते हैं, लगातार सीख रहे होते हैं, और एक सिक्षक इस बात के लिए हमें से त अक्सरम इस बात को जानते और सुनते और समझते आये हैं। सीखने का मतलब एक सिक्षक होने के नाते हमें जानना चाहिए। कि सीखने का मतलब बच्चे जब आपके कक्षा में कुछ अपने अनुबहों को दोरा रहे हैं। उन पर परियोग कर रहे हैं, उन पर बाचीत करते हैं, किये वे काम पर सवाल खड़े करते हैं, उनका उत्तर डूंडते हैं, सोचते हैं और खुझ से करकि देखना चाते हैं। अगर ये सब गतिविदियां हो रही हैं, तो निश्चित रूप से बच्चे सीखने, सिखाने की प्रिक्रिया का हिस्सा बने वे हैं। एक सिख्षक होने के नाते, ये हमारी जिम्मेदारी बनती है, कि हम बच्चों को सीखने के अफसर दें और सीखने के लिए वातावरन बनाएं। बच्चों के लिए ही होती है, वो कक्षा बच्चों के लिए एक सीखने, सिखाने का जीवन्त अनुभव बनाएं, जीवन्त अनुभव जीवन्त के साथ काम करें। अगर ऐसा होता है, तो निश्चित रूप से बच्चे सीखेंगे। तो कक्षा की सभी गतिविदियां अगर सयोगात में रवया है, सयोगी की भावना है, तो वो भी अपने आपने सीखना ही है, तो सीखना, एक प्रकार से हैं, बच्चों के अनुभों को दोराना, बाचीत के लिए तयार करना, बच्चे जब सवाल करें, उनका उत्तर ढूंडें, सोचें, कुछ से करके देखना सभी गतिवीजियों के के अंदर में बच्चे होंगे, तो निश्चित रूप से एक बहतर कक्षा के रूप में हम आगे बढ़ा रहे होंगे सहियों की जो सिक्षन अधिगम है, इसका भी अभी पराई यही है, कि एक ऐसी इस्तिति के आप कल्पना करिए, जिसमें एक से अधिग विधियों का उप्यों किया जा रहा है, यानि कि सभी बच्चे निश्चित रूप से अलग-अलग विधियों से सीख पा रहे हैं, और स उस उद्देश्ची के प्राप्ती के लिए सभी बच्चे मिलकर काम कर रहे हैं, तो ऐसा अधिगम जिसका कोई खास निश्चित उद्देश्य हो, उसमें एक से अधिग परकार के अनुदेशन भी काम कर सकते हैं, और सभी विधियारती सामय ग्रूप से काम करते समय, जिस अतिविदी को आगे बढ़ाते हैं, जिस प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं, हम अकसर उसे सामय अधिगम का एक परकार समझ रहे होते हैं, ये एक परकार से सामय अधिगम की एक उधारन रनता है, सामय जो अधिगम है, या सहयोगात्मक जो जिसको हम लोग समझ रहे हैं, क यानि कि कोई भी सिख्षन अधिगम यदि वो सामुईक मुल्यों को प्रोसाइट करता है तो निश्चित रूप से वो सहयोगी अधिगम की परिवाशा का एक प्रकार से उधान बनेगा जोन डिवी अक्सर इस बात को मानते हैं कि अगर आपकी कक्षा में लोगतांतरिक मुल्यों का विकास हो रहा है अगर आपकी कक्षा में कोई भी गतिविदी लोगतांतरिक मुल्यों के आधार पर रची जा रही है उसके आधार पर आगे बढ़ रही है तो निश्चित रूप से बच्चों को औसरे हैं हम बच्चों को समांता का उसर देते हैं 홈 चनके बच्चों को बराबर उसर मिले इस तरहLike घ रचना है इस सिद्धान्त की जो संपूर्ण रचना है वो एक प्रकार से समन्वे कारी है जिसमें सिद्धान्तों की भूमी का जिसमें अभ्यास की भूमी का और इन दोनों के संदर्व में किये गए अनुसंदान की भूमी का मैतुपूर्ण बनती है यानि कि आप सिद्धान् की मजबूत अवधार्णा की रूप में जाना जाएगा या समझा जाएगा सहीयोगी जो सिक्षन है जिसके द्वारा हम छोटी कक्षाओं में पढ़ने पढ़ने की बात करते हैं उसके कहीं आयाम है तो उनके जो मेतपुन आयाम है उनमें सबसे बड़ी बात तो यह कि ये एक परकार से सकारात्मक अंतर निर्वरता है उसको बढ़ाती है यानि कि सभी बच्चे एक दूसरे पर निर्वर होते हैं और ये निर्वरता सकारात्मक की क्यों कि उस गतिविदी के लिए या उस शिक्षाई उद्देश्य के लिए सभी बच्चों का एक साजा उद्देश्य है सबी बच्चे किसी ने किसी खास उद्देशे के साथ, जो उद्देशे एक है, साज़ेदारी लिये वे, सामुत्ता लिये वे, उनका उद्देशे है, उसके साथ काम कर रहे होते हैं कक्सा में उपलब्द जो संसादन उनके पास है या उस गतिविदी के लिए जो भी संसादन उनको मुईया कराए गए है वो सब संसादनों पर सबका अधिकार होता है सबकी भागिदारी होती है तो उनके पास साजा उद्देश्य भी है उनके पास साजा संसाधन भी है और सबसे बड़ी बात ही है कि वो बले ही विक्तिगत रूप से अलग-अलग है पर ज़र वो समू में काम करते हैं तो एक समू ही उनके पैचान की रूप में दिखाई पड़ता है यानि कि उनके अपनी पैचान, उनके अपनी विक्तिगत पैचान जहां गोण हो जाती है और एक समू की पैचान बन कर सामने आती है तो ये समू की पैचान साजा संसाधन, साजा उद्देश से एक प्रकार से सकारात्मक आत्म निर्वर्ता के तरफ बच्चों को तैयार कर रहे होते हैं यानि कि सब एक दूशे के निर्वर्ता है उसके महत्व को समझ रहे होते हैं इस प्रकार की गतिविदी में या इस प्रकार के जो सिक्षन की प्रक्रिया है इसमें वेक्तियम समो की सकारात्मत जवाब दही भी होती है इसको मैं हम यूँ समझ सकते हैं कि जो सहकारिता का जो सबसे बड़ा नारा हमारे पास है या जो सबसे बड़ा जो धेवाक्य हमारे पास है वो ये एक सब के लिए और सब एक के लिए अर्थार यहाँ पर हर व्यक्ति हर इंडिवीजवल हर वो बच्चा उसकी जो उसने जो भी ग्यान की रहचना की वो पूरे समू के लिए की और पूरे समू ने जो ग्यान की रहचना की उसमें उस बच्चे की बागेदारी है तो यानि कि वो बच्चा उसके द्वारा निर्गत ग्यान पूरे समू के लिए है और पूरे समू के द्वारा जो निश्करसात्मक जो ग्यान निकला जो निचोड निकला है वो पूरे सभी बच्चों पर समान रूप से लागू होगा तो यहां पर एक जवाब देगी भावना जो है उत्तरदायत्व की भावना है वो विक्ति एवं समू की आपस में पूर्णता के साथ होती है यानि कि वो विक्ति भी उतना है जिम्मेदार है जितना हो समू जिम्मेदार है तो वहां पर एक सकारात्मक जवाब देगी भावना पर एक प्रकार से आगे बढ़ रही होती है सबसे मैतुपून बात इस प्रकार के सिक्षन अधिगम में अक्सर उस पूरी की पूरे समू में या उस पूरी गतिविदी के साथ काम करते समय सभी बच्चे एक दूसरे को समझते हैं समानता का भाव होता है वो एक दूसरे को जानते हैं एक दूसरे को पैचानते हैं एक दूसरे की प्रवर्तियां हैं उसको समझ रहे होते हैं तो ये सहयोगी सिक्षन अधिगम सभी बच्चों के लिए कक्षा में एक नए प्रकार का भाव पैदा करता है जिसमें एक बच्चा दूसरे बच्चे को समझता है हर एक बच्चा दूसरे को जानता है उसका परिवेस कैसा है उसकी सोच कैसी है उसकी अभीवर्ति कैसी है उसका व्यक्तित्व कैसा है उसकी क्या भाशाशेलिये उसका वेवार किस परकार से है तो वो एक मुका मिलता है, कि सीखने सिखाने के परंपरा के माध्यम से हैं, एक दूसरे को जानना, एक दूसरे को समझना, एक दूसरे के रूचियों को, अभी रूचियों को, उनके कोशल को, उनके क्शंताओं को, उनके कमियों को, जब आप समझ पाते हैं, तो एक दूसरे क वह समझ पाते हैं। तो मुल्त है, सकारात्मक आत्मनिरवड़ता, वेक्तियम् समों के सकारात्मक जवाब देही और समानता का भाव, सहयोगी सिक्षण अधिगम क्या एक बड़ा आयाम बन जाता है। साथी साथ सहयोगी जो स्रिक्षन अधिगम है उसमें कोशल निर्मान एंवं सम्युक्ता का बोध बहुत महतुपून इस्तिती है प्राय छोटी कक्षाओं में कुछ खास तरह के कोशल के निर्मान के लिए ये विदी बहुत उपयोगी बनती है इस तरह की गतिविदी में इस ने आ रही होती है जिनमें मैं तो पूर्ण है कि बच्चे के अंदर नेत्रत्युक्षमता का विकास होता है अब वो अपनी कक्षा की अगवाई करने लगता है अपने समू की वो अगवाई करने की क्षमता उसके अंदर विक्सित होती है तो वो अपने आपके अंदर आत्म चोटे समू में काम करते समय डिसीजन लेना या निर्ने करना, फेसले लेना किसी भी समय पर उन बच्चों को उस समू में काम करते समय फेसले लेने पड़ेंगे, मान दीजिए आपने अपनी क्रक्षा में ये तय किया कि सहयोगी शिक्षन अधिगम विदी के दुआरा कि आज के आसपास में उनके परिवेश में कौन-कौन सी फसलें इस मौसम में लगाई जा रही है इन फसलों का बजार कौन सा है इन फसलों के लिए किस मौसम में या इस जो भी अभी समय चल रहा है इस मौसम में किन-किन चीजों का ध्यान रखना जरूरी बन जाता है फसल के उपरान कौन-कौन से लोग इस खिती के करम में, कौन-कौन से लोग आएंगे, कहां से मजदूर आएंगे, इस पूरी की पूरी प्रक्रिया में किन-किन लोगों की भागेदारी होती है, यह जानना यह समझना आपने गतिविदी की रूप में, यह सहियो की चिक्षन की रूप में करना है उनमेंसे कौन है कौन होगा जो पूरे समुगा नित्रित्व करेंगा तो आपस में वो बच्चे स्वत ही अपने अनुभ़ों के आधार पर खुद से अपना एक नेता खुद से अपनी अगवाय करने वाले विक्ति को चुन लेंगे तो यह एक नित्रित्व शमताव व लिकास के तरफ बढ़ा रहा होता है, एसी गतिविदी जिसमें बच्चे तय करते हैं, निर्विरोध रूपस से तय करते हैं, यँ आपस में बहस करके तय करते हैं, और वो एक अंतिम निर्णे तक पहुंचते हैं, कि हाँ, ये हमारे नित्रदर तो करने वाला होगा, ये व्यक्ति हमें दिशा निर्देश देगा और इसकी दिशा निर्देश के हमें पालना करनी है तो एक प्रकार का अनुशाशन ये भी इस गतिविदी से पनपरा होता है आगे बढ़ रहा होता है साथी साथी ये वो प्रक्रिया भी है जिसमें हम एक दूसरे पर भरोसा करते हैं बच्चे एक दूसरे पर भरोसा करने सीखते हैं न केवल वो एक दूसरे पर भरोसा करते हैं वो अपने कियेवे ग्यान को खारी जोने और अपने कियेवे ग्यान को पुष्ट होने दोनों इस्तितियों के लिए तैयार रहते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि जो उन्होंने समझा है जो उसे सीखा है अगर वो ग्रूप में या अपने समू में स्विकारी है इसका मतलब वो ग्यान पुस्ट होता है और अगर मान लीजिए वो ग्यान स्विकारिय नहीं है वो इस्तितियां स्विकारिय नहीं है जो उस व्यक्ति ने एक अकले व्यक्ति ने बनाई है तो वो इस बात को भी जानने का प्रयास करेगा क्यों स्विकारिय नहीं है तो एक प्रकार से जो विग्यानिता है जिसके हो हम आउसरों के माध्यम से उस व्यक्ती में, उस बच्चे में, उस विध्यारती में एक विश्वास का निर्माण होता है, यह बहुत मेयतृपून बात है. आपस में बात करते समय, उनको इसा आउसर ही मिलता है, क्वो एक दुश्रे करीब आते हैं, आपस में मित्रता का विकास होता है, एक दूसरे को जानते हैं, एक दूसरे की रूचियों, उनकी मुल्यों को, उनकी गत्तित्व को समझने का उनको, उनके पास एक अउसर होता है, और ये सब अउसर मिलकर आपस में, उनके बीच में एक मित्रता का भाव पैदा करता है, एक दूसरे की जो एक दूसरे की जो तरीके हैं कि कौन विर्थी केसे काम करता है मेरी कक्षा में पास में बेठावा मोहन वो ये जान पाता है कि जो जाकिर है वो केसे काम कर रहा है जाकिर को किन सब चीजों को जाकिर का समझना है वो किस प्रकार से होता है तो मोहन और जाकिर के बीच में एक नए प्रकार से संपरेशन इस्तापित हो रहा होता है सीखने के माध्यम से कई बार ऐसा होता है कि वो दोनों एक ही मोलने में रहने वाले हैं एक ही बस्ती में रहने वाले हैं या एक ही गाओं के रहने वाले हैं फिर भी बहुत कम ऐसे आउसर होते हैं जब वो ब बच्चा दूसरी बच्चे से कहीं तरह की समझाओं से जूजता है लड़ाई जगड़े होते हैं वाद विवाद होता है पर सहयोगात्मक सिक्षन एक ऐसा आउसर मुहिया कराता है उन बच्चों को जिसमें वह अपने इस चोटे-मोटे जगड़ों का चोटे-मोटे करता नई है किसी केसाद उनकी दोस्ति नहीं है तो वह अपसमें ही उसуш सम्हों की मदद से उसका निप्तारा करते हैं तो वो एक प्रकार से कई कि इस्तितियों सजोंद से से गुजरतें और गुजरते वे नितरत्व शमता काविकास कर रहे होते हैं बहुत बड़ी बात है छोटी केक्षाओं में खास तोर पर तो निर्ने शम्ता का विकास हो रहा होता है खुद में और अन्ने सातियों में वो विश्वास करने लगते हैं आपस में दूसरे को जानते हैं वित्रता का विकास होता है एक दूसरे से बाचित करते हैं उनकी बाच स्माज की बारे में भी जान पाते हैं तो इनिश्चित रूप से एक प्रकार का यह समयकन भी हो रहा होता है संप्रेशन के माध्यम से और बड़ी बात हो यह कि इस तरह की स्थितियों में बच्चे अकसर अगर मान लीजिए विवाद की स्थिति में तो आपस में खुद भी न स्थिति करना चाहते हैं तो इसके लिए बहुत बड़ी तयारी की आउशकता होती है पर यह तयारी चूंकि आप रोज काम करते हैं तो बहुत सहज भी है चूंकि सभी लगबग सभी सीखने की परंपराएं इसी तरह की तयारी की साथ आगे बढ़ रही होती है आपको सबसे पहले एक योजना बलानी होती है कि हमें क्या करना है कल की कक्षा में और इस योजना का निश्चित रूप से किसी आपके विशे के साथ किसी विशे की मुद्दे के साथ आपका सथ जुड़ा होता है सहियोगी सिक्षन दो प्रकार से हम लोगों ने समझने का प्रियाज कि एक तो यह कि सहियोगी सिक्षन में आप न केवल एक से अधिक विद्यों का समयकन कर रहे होते है यानि कि एक ही काम को करते समय कई प्रकार की विद्या इसमें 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 इसम परियोग करके भी जूट सकते हैं बच्चे वाद विवाद या भाहस करके बच्चों को एक नए चीज की जानकारी मिल सकती है तो कहीं प्रकार के मुल्यों का समयकन होता है एक तो यह स्थिति हैं दूसरी इस्तिती है कि हम एक समू बनाते हैं, कि बच्चों का अपनी कक्षाच में एक के साथ, दूसरे के साथ, तीसरे के साथ, जोग साथ काम कर पाते हैं, वो एक समू का निर्मान होता है, इस छोटे समू के निर्मान से बच्चों के भागिदारी स्वतर बढ़ जाती है, क अच्छे जवावदेई भी बनते हैं और आपको अंत में इस पूरी गतिवीदी को आयोजित करने के दर्मियानी जानना और समझना होता है और चिंतन करना होता है कि ये पूरी गतिवीदी किस तरह के निसकर्स की पास पहुँच रही है और इसमें सीखने-सिखाने की परंपर कोण विक्सित होता है तो सीखने-सिखाने की का जो उपागाम हो सार्तक बनता है इस प्रकार की सिक्षन में किसने सीखा के बरक्स क्या और कैसे सीखा ये मैत्पुन बन जाता है यानि कि ये मैत्पुन नहीं होता है कि कि किस बच्चे ने क्या सीखा है बलकि मैत्पुन बनत तो शीखने की प्रकरती और सीखने की प्रक्रिया दोनों मैत्वण बनती है वहाँ पर अधिगम करता स्वतक गोणों जाता है इस प्रकार की गतिविदी एक दूसरे को प्रोथसाइद करती है अपने साथियों के साथ वो विचार और उनके जो नजरिया उसको समझते हैं वित्रता के भाव में अगर आते हैं तो इस प्रकार की जो गतिविदी ए इस प्रकार का जो शिक्षन है वो बच्चों को सहिष्णू बनाता है एक दूसरे को सुनते हैं एक दूसरे को समझते हैं और इस तरह के सुनने और समझने के प्रक्रिया में वो लगातार प्रतिस प को हमने साजे रूप से बनाया है यह मैत्पून बनती है और इस प्रकार की इस्तितियां लगादार प्रतिसप्रदात्मक जो रविया है उसको दूर करेगी समझ्या समधान करने का एक कोषल का विकास होता है आज की इस दोर में छोटे बच्चों में अगर हम इसके बारें बात करें तो उनके पास कई समझ्या होती है तो खुद से इन blueberry को दूर करना चाहते और एक प्रकार की कोषल का निर्मान कर रहे होते हैं जब इन समझ्या के इस प्रकार की इस्तितियों में साथ मिलकर काम करने की भावना मजबूत होती है सामुएक निर्ने लेने की भावना का विकास होता है और यदि किसी कारण से उस समुए अगर असफल भी हो गया मन लीजिए जो निर्जिस्ट लक्षे आपने उनके लिए तहे किये थे या जो काम आपने उनको दिया था वो किसी कारण से नहीं कर पाई या उस नतीजे तक नहीं पहुँचे तो इसमें वो चिंता उतनी चिंता नहीं होती है यहां पर क्यों? क्योंकि यहां पर उस असफलता का जो भाव है वो उस रूपे नहीं आता है और वो उसकी जिम्मेदारी है वो किसी एक पर नहीं होती है। हमेकन है भुगोल का इतियास के साथ, इतियास का समाज के साथ, समाज का विज्ञान के साथ, अपसमें ये एक समय समनुए बनता है, और इस प्रकार की जो गतिविदी है या जो इस प्रकार का सीखना वो इसलिए भी महत्पूर्ण है कि वह बच्चों में सामाजी के वह नितिंग मुल्यों का निर्मान करता है जो बहुत बड़ी बात है यह व्यक्तिगत कोष्णों का विकास करता है जो अपने आपे बहुत मजबूत इस्तिति है जब हम यह सकते हैं तो निश्चित रूप से ह हम सीखने सिखाने की इस परंपरा में बच्चों के साथ उनमें लोगतांतरिक मुल्यों का विकास कर रहे हैं सामाजीकता का विकास कर रहे होते हैं और इन सब में जब बात करते हैं हम लोग तो यह प्रक्रिया की रूप में सहयोगी श्रिक्षन अधिगम यह मानता है कि लिखते हैं और साथ इसाथ इन पूरे इस्तितियों में वो यह भी बतानियर करने का प्रियास करते हैं जहां पर कारे करन संबंध इस्तापित हो यह विज्ञानिक दस्ट्रिकोण का विकाज भी हो रहा होता है तो सयोगात में शिक्षन अधिगम वस्तुत है एक विज्ञानिक पद्दति है एक लोकतांतरिक पद्दति है जो सामाजिकता और साम्युकता के साथ नए मुल्यों को गड़ रही होती है और आज कि इस प्रतिसप्रदात्म यूग में एक बैतर विकल्प है जहां हम ज्यादा अच्छे तरीके से सीखने सिखाने की परंपराओं प्रक्रियाओं को समझ सकते हैं आपकी भूमिका जो बहुत महतुपूर्णा में यह मानता हूं कि आप एक योजनाकार की रूप में काम करते हैं करक्षा की रचना आप कर रहे होते हैं गतिवीदी का आयोजना आप कर रहे होते हैं संसादन मुया भी आपको कराना होता है आप एक परिवेक्षक की रूप में काम करते हैं होते हैं कि इस बात को आप लगातार सचेत रूप से देख रहे होते हैं कि कि किस गुरूप मे किस प्रकार की इस्तितियां का निर्मान हो रहा है और उन्हें किस प्रकार की इस्तितियों में से चुनोतियां मिल रही है और मुलत है इस प्रकार की गतिविदी में एक शिक्षक शिक्षक की भूमिका में कम और एक सीखने वाले की भूमिका में जादा होता है तो यानि कि आप एक सक्री अधिगम करता के रूप में भी चिन्नित हो रहे होते हैं पूरी सहियोगी शिक्षण अधिगम की जो परंपरा है उसमें सिक्षक केंदरी भूमिका में आ जाता है और वो भूमी का शिक्षक और विध्यारती दोनों ही मिलकर साजा कर रहे होते हैं विश्यों के साथ, पद्दतियों के साथ, बच्चों के अपने अनुभाओं के साथ वो शिक्षक की अपनी सक्रियता के साथ, वो देख रहा होता है उस पुरी के पुरी रचना और उस जो अपनी कक्षा है उसके लिए काम कर रहा होता है इदियम ऐसा करते हैं तो छोटी कक्षाओं में हम कई प्रकार की चीजों को आगे बढ़ा सकते हैं व्ही बैतर बना सकते हैं यह जानना और समझना भी हमारे लिए जरूरी है कि इस पूरी प्रक्रिया में आपकी भूमी का मैत्रपुन बनती है और अंत में आप सब लोगों से यह उम्मिद करूँगा कि हम सब अपनी कक्षाओं में इस प्रकार का माहूल पैदा करें इस प्रकार की माहूल की रचना करें जहां पर बच्चे लगातार सीखें और सयोगात्मा रूप से सीखें तो निश्चित रूप से जब सयोगात्मा रूप से सीखा जाएगा काम किया जाएगा तो वो बालकेंद्रित अधिगम होगा वो एक अनंदाई शिक्षन की लगातार हमारी नहीं पाठी चरिया बात करती है उसके तरब में लोग बढ़ रहे होंगे छोटी कक्षा हमें बच्चों के संख्या, बच्चों का आना एक प्रकार से ने ने प्रकार से रेखंकित होगा ने प्रकार से आपको एक ने सीखने और सिखाने मदद देगा